मनुष्य के सारे संबंधों का अधार है अपेक्षा पती कैसा हो जो मेरा जीवन सुख और सुविधा से भर दे पत्नी कैसी हो जो सदेव मेरे प्रती समर्पित रहे संतान कैसी हो जो मेरी सेवा करे मेरा अधेश माने मनुष्य उसी को प्रेम भी कर पाता है जो उसकी अपेक्षा पून करता है और अपेक्षा की तो नियती है भंगोना कैसे क्योंकि अपेक्षा मनुष्य के मस्तिष्क में जन लेते कोई अन्य वेक्ती उसकी अपेक्षाओं के बारे में जान ही नहीं पाता पून करने की प्रमानिक इक्षा हो तब भी कोई मनुष्य किसी की अपेक्षाओं को पून नहीं कर पाता और वहां से जन लेता है संखर्ष सारे संबंध संखर्ष में परिवर्थित हो जाते पर मनुष्य अब एक्षा को संबंध का अधार ना बनाए और स्विकार करे केवल संबंध का अधार तो क्या ये जीवन स्वैमेव सुख और शान्ती से नहीं भर जाएगा स्वैम विचार कीजेगा